तो दोस्तों, अब हम एंटर हो रहे हैं कोर्स के लास्ट हिस्से के अंदर। आपने अब तक काफ़ी डिफरेंट सॉफ्टवेयर सीखे हैं digital marketing के इस कोर्स में, और मैं हंड्रेड परसेंट श्योरिटी से कहता हूँ कि उन सॉफ्टवेयर्स को यूज़ करके आपने अब तक पैसे भी कमाना शुरू कर दिए होंगे। मुझे अक्सर लिंक्डइन के ऊपर मैसेजेस आते हैं और फेसबुक पे मैसेजेस आते हैं कि सर आज हमने फेसबुक को यूज़ करते हुए पच्चीस डॉलर कमाए, आज हमने लिंक्डइन मार्केटिंग को यूज़ करते हुए पैंतालीस डॉलर कमाए, and that gives me a lot of pleasure and happiness. अब हम कोर्स के इस आखिरी हिस्से के अंदर थोड़ी सी थ्योरी के बारे में पढ़ेंगे और थोड़ा सा देखेंगे कि मार्केटिंग की थ्योरी या digital marketing की थ्योरी कौन-कौन सी ज़रूरी है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। आप कोई भी मार्केटिंग की किताब जब आप उठा के देखें तो उसके अंदर सबसे पहला टॉपिक कौन सा होता है? याद करें जब मैंने आपको what is marketing का वो सेशन पढ़ाया था तो उसमें मैंने आपको बताया था कि किसी भी मार्केटिंग बुक को जब आप उठा के देखेंगे तो उसमें पहला टॉपिक होगा what is marketing, यानी मार्केटिंग की डेफिनेशन। कोई भी यूट्यूब की वीडियो आप देख लें वो भी हमेशा what is marketing से ही शुरू होती है, जो मार्केटिंग रिलेटेड कोर्स हो। लेकिन what is marketing के टॉपिक के बाद जो दूसरा टॉपिक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मार्केटिंग की किताब में वो है नीड, वांट और डिमांड का। अब आप एक चीज़ जहन में रखें कि यहाँ से अगले कुछ सेशंस में डेडिकेट करूँगा मार्केटिंग की उन थ्योरेटिकल टॉपिक्स के ऊपर कि जिसको समझना एक डिजिटल मार्केटियर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको याद हो तो एक सेशन मैंने आपको बताया था जिसमें हमने जार्गन्स के बारे में डिस्कशन की थी कि digital marketing की जार्गन्स क्या क्या हैं। सी पी ए था, सी टी सी था और डिफरेंट जार्गन्स के जो digital marketing industry में डिफरेंट डिजिटल मार्केटियर यूज़ कर रहे हैं। इसी तरीके से ये मार्केटिंग के वो जार्गन्स और टॉपिक्स हैं कि जिसको समझना और सीखना बहुत ज़रूरी है आपके लिए। तो आइए ज़रा थोड़ी सी नज़र डालते हैं आज के इस टॉपिक के ऊपर जो है digital need, want and demand का। लेकिन सबसे पहले ये नीड, वांट और डिमांड होती क्या चीज़ है? यहाँ मुझे एक वाक़या याद आता है। आज से पंद्रह साल पहले मैं पंजाब के एक गांव में गया जहां रिश्तेदारों की शादी थी, और उस शादी के ऊपर मुझे याद है कि आ, मुझे प्यास लगी and I asked for the water, और वो जब पानी का गिलास मेरे सामने आया तो वो काफ़ी गंदी क्वालिटी का पानी था, गदला पानी था। लेकिन जब मैंने अपने इर्द गिर्द देखा तो वहाँ के जो लोकल लोग रहने वाले थे वो उस पानी को बड़े आराम से पी भी रहे थे और उसको उबाल के उसको घर में भी यूज़ किया करते थे। उसी पानी को यूज़ करते हुए शरबत भी बन रहा था और उस शरबत को मेहमानों को सर्व भी किया जा रहा था as if it was normal.
लेकिन मैं चूँकि लाहौर से गया था और लाहौर के अंदर मैंने तो हमेशा यही देखा था कि पानी का गिलास जो है उसमें पानी बिल्कुल साफ़ सुथरा है, तो आई गॉट कंफ्यूज्ड कि ये क्या हो रहा है। So I started asking questions and I came to know कि उस इलाके का जो पानी है वो क्लियर नहीं है जिस तरह लाहौर का पानी क्लियर होता है, और लोग वहाँ उसी तरह का पानी पीने के ऊपर मजबूर हैं। इसी तरीके से आप अपने इलाके को अगर देखें तो हो सकता है आपके इलाके में भी पानी की क्वालिटी जो है वो उतनी साफ़ सुथरी या अच्छी ना हो जिस तरह पाकिस्तान के बाकी इलाकों के अंदर है। और पानी का मसला तो आप अभी जानते ही हैं कि बड़ा एक सीरियस जो और गंभीर किस्म का मसला बनता जा रहा है पाकिस्तान के लिए। अब अगर हम नीड, वांट एंड डिमांड की बात करें तो सबसे पहले नीड का मतलब है ज़रूरत। ज़रूरत वो चीज़ें होती हैं कि जिसकी रिक्वायरमेंट है आपको ज़िंदा रहने के लिए, जिसमें खाना आ जाता है, आप पीने के लिए साफ़ पानी आ जाता है, और साफ़ पानी से पहले बल्कि पानी आता है। तो नीड आपकी यानी कि ज़रूरत आपकी है कि जब आपको प्यास लगी है तो आपको पानी चाहिए। अगर आपको साफ़ पानी मुहैया नहीं भी है तो आप कोई भी पानी जो आपको अवेलेबल होगा आप उसको यूज़ करते हुए अपनी प्यास को बुझाएंगे। तो आपकी ज़रूरत है कि आपने अपनी प्यास को बुझाना है। And the first thing which comes into your mind when you are thirsty is कि आपको पानी का गिलास चाहिए, और आपने वो पानी का गिलास पी लिया, उसकी क्वालिटी जो मर्जी हो। अब हम आगे चलें और सेकंड कॉन्सेप्ट पे आते हैं जो है वांट। ये नीड से एक स्टेप ऊपर होता है। अब आपने पानी की तलब आपको हुई, आपने प्यास लगी, आपने पानी का गिलास पी लिया, आपको उसकी ज़रूरत थी। अब वांट के अंदर आप डिफरेंट ऑप्शंस की तरफ देखते हैं। अब आप देखते हैं कि यार अच्छा मैंने पानी पीना है और पानी साफ़ सुथरा होना चाहिए, क्योंकि मेरा जो नॉलेज है और मेरा जो एक्सपीरियंस है वो मुझे बताता है कि साफ़ पानी अगर मैं पीऊँगा तो मेरी सेहत बिल्कुल ठीक रहेगी। तो नॉलेज और प्रीवियस एक्सपीरियंस जो है वो वांट को शेप करने के अंदर बहुत बड़ा रोल अदा करते हैं। तो आप फिर क्या डिज़ायर करेंगे? आप वांट ये करेंगे कि मैं ये चाहता हूँ, यानी कि वांट, I want this, कि मेरे घर में ट्वेंटी फोर सेवन फिल्टर्ड पानी लगा हुआ और मैं फिल्टर के थ्रू वो पानी पीऊँ। That is your want, कि you need a clean water. Need के अंदर you just wanted a glass of water, want के अंदर you want a clean water. और लास्ट कॉन्सेप्ट है डिमांड का। डिमांड के अंदर बहुत बड़ा रोल प्ले हो रहा होता है आपकी बाइंग पावर का। ये बाइंग पावर क्या चीज़ है? digital marketing तो सारा आपने सीख लिया, ज़रा मुझे जवाब दें कि बाइंग पावर से क्या मुराद है। बाइंग पावर से मुराद है कि आपकी जेब में पैसे कितने हैं। हो सकता है कि मेरी वांट तो ये कि मैं साफ़ सुथरा पानी चाहता हूँ, लेकिन मेरे पास फ़िल्टर लगाने के पैसे ही ना हो, क्योंकि जब मैं एक दुकान पे गया हूँ और जाके मैंने फ़िल्टर की प्राइस पूछी है और वो प्राइस इतनी ज़्यादा है कि मुझे ऑलमोस्ट हार्ट अटैक आने लगा था, तो मैं उस वही मुंह लेके वापस आ गया कि भाई मैं फ़िल्टर तो लगवा नहीं सकता, लेकिन मुझे साफ़ पानी चाहिए। तो फिर एक दोस्त मुझे फ़ोन करता है, मुझे बताता है कि भाई आपको फ़िल्टर घर पे लगवाने की ज़रूरत नहीं है, ऐसी जगह मौजूद हैं कि जिधर आप जाएं और आप बीस लीटर के पानी की बोतल इतने रुपए में ले सकते हैं। अच्छा भाई, बीस लीटर के पानी की बोतल की जो कीमत है वो तो मैं अफोर्ड कर सकता हूँ। तो बाइंग पावर को यूज़ करते हुए I will go and I will buy the clean water जो मेरी डिमांड के अंदर आता है।
तो ये तीनों कॉन्सेप्ट नीड, वांट और डिमांड के वो कॉन्सेप्ट हैं कि जिसके ऊपर मार्केटिंग का पूरा लिटरेचर और सब्जेक्ट बेस करता है। एक मार्केटियर जो है वो कस्टमर की नीड को भी सेटिस्फाई कर रहा होता है, वांट को भी कर रहा होता है और डिमांड को भी कर रहा होता है। अब एप्पल आईफोन जो है वो वांट है या डिमांड है, I leave that question to you, और आप डिस्कशन बोर्ड के अंदर इसका जवाब दें। जो एप्पल आईफोन हम अक्सर यूज़ कर रहे होते हैं, नीड तो मेरा ख्याल है नहीं है। अच्छा, अगर एप्पल आईफोन आपने यूज़ करना है तो उसकी नीड क्या होगी? By the way, what is going to be the need of using Apple iPhone? वो हो सकता है कि आपकी नीड हो किसी दूसरे से बात करना, communication. So your basic need is communication, जो आप सैमसंग को भी यूज़ करके कर सकते हैं, नोकिया को भी कर सकते हैं, एप्पल को भी कर सकते हैं। लेकिन वो जो एप्पल का आईफोन है वो क्या आपकी नीड है, आपकी डिमांड है या वांट है? इसको आ, सोचिए और इसका आंसर आप डिस्कशन बोर्ड के अंदर लिखें। अब डिजिटल एनवायरनमेंट के अंदर एज ए डिजिटल मार्केटियर ये बहुत ज़रूरी है कि आपको ये पता हो कि आपका जो रीडर है या जो कंटेंट को देख रहा है उसकी नीड, वांट एंड डिमांड क्या है। हो सकता है आपने एक ब्लॉग बनाया है और उस ब्लॉग के ऊपर आपने एक आर्टिकल पोस्ट किया है और उस आर्टिकल को पोस्ट पढ़ने वाले या पोस्ट को रीड करने वाले लोग हैं, उनको एंटरटेनमेंट की ज़रूरत है। तो हो सकता है कि उनकी एंटरटेनमेंट को सेटिस्फाई करने के लिए आप ब्लॉग बना रहे हैं, तो उसको जानिए, समझिए, रिसर्च करें और उसको जहन में रखते हुए आप अपने कंटेंट को उस तरह मोल्ड करें, उस तरह का कंटेंट बनाएं कि जो आपका रीडर पढ़ना पसंद करे। The moment you start making the content जो आपका रीडर पढ़ना पसंद करेगा, दैट्स इट, आपकी digital as a digital marketeer job बहुत आसान हो जाएगी। तो दोस्तों, वो तमाम क्वेश्चंस जो आप मुझसे डिस्कशन बोर्ड में पूछते हैं और वो उनका जवाब मैं भी जहाँ तक दे सकता हूँ मैं देता हूँ, मेरे कोचेज़ जो हैं वो आपको उनका जवाब दे रहे हैं। आ, उस तमाम अप्लाइड नॉलेज को, उन क्वेश्चंस को आप ब्लेंड करें थ्योरी के साथ और आपका जो अप्लाइड नॉलेज है उसको बेहतर बनाएं ताकि आप एक अच्छे डिजिटल मार्केटियर बन सकें और अपना वो काम जिसके ऑलरेडी आप पैसे कमाना शुरू कर दिए हैं आपने, उसको मज़ीद बेहतर बनाएं ताकि पैसे जितने आप कमा रहे हैं वो बीस डॉलर के बजाय चालीस हों, चालीस डॉलर के बजाय साठ डॉलर हों, ताकि पैसों की अमाउंट भी बढ़े और आपको मज़ीद एक्सपीरियंस भी गेन हो।